नमस्कार, मैं हूं राशिद अली और आप देख रहे हैं SPN9news। Madhya Pradesh से एक बड़ी खबर आ रही है जहां पर congress ने एक बड़ी चाल चली है bjp को मात देने के लिए। जी हां, 15 सालों से सत्ता से दूर congress madhya Pradesh में आने के लिए अब हर चाल चल रही है और इस बार उन्होंने एक बड़ा दांव चला है। वो क्या चला है, मैं सीधे आपको लेके चलता हूं madhya Pradesh की खबर की ओर, जहां पर bjp के लोधी समाज के वोटों को काटने के लिए congress ने बनाया है प्लान। क्या प्लान है और क्या है लोधी समाज madhya Pradesh में, मैं दिखाना चाहूंगा आपको, सीधा खबर से रूबरू कराना चाहूंगा आपको। madhya Pradesh में bjp के वोट बैंक में सेंध लगाने की कोशिश में जुटी congress की नजर अब लोधी समाज पर है। madhya Pradesh जो कि आपको बता दें, प्रदेश congress अध्यक्ष कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया 11 जून को भोपाल में होने वाली लोधी समाज के सम्मेलन में शामिल होंगे। बता दें, लोधी समाज में uma bharti का खासा दबदबा माना जाता है, लेकिन अब उमा के वोट पर congress ने सेंध लगाने का प्लान तैयार कर लिया है। बीते 15 सालों से सत्ता पर काबिज bjp का किला गिराने के लिए congress ने अब सियासी चालों का चलना तेज कर दिया है। चुनाव से पहले congress ने ऐसे वोट बैंक पर नजर गड़ा ली है जो कि bjp को तगड़ा वोट बैंक है। पहले सिंधी समाज और अब congress ने प्रदेश की 90 सीटों पर प्रभाव रखने वाले लोधी समाज को लुभाने की कवायद तेज कर दी है और यही कारण है कि भोपाल में कल होने वाले लोधी समाज के सम्मेलन में कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया शामिल होने जा रहे हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं लोधी समाज पर अगर नजर डालें तो कितनी सीटों पर दबदबा है, मैं दिखाता हूं। लोधी समाज के मतदाताओं की संख्या 80 लाख से ज्यादा है, यानी कि 80 लाख से ज्यादा चुनाव में एक अहम जिम्मेदारी निभाते हैं, अहम भूमिका निभाते हैं। अगर ठान लें जिस पार्टी को जिताना तो वही पार्टी जीतेगी। 80 लाख से ज्यादा है। bundelkhand समेत पूरे प्रदेश में लोधी समाज प्रभाव है। लोधी समाज का सबसे ज्यादा प्रभाव bundelkhand क्षेत्र में है। bundelkhand क्षेत्र वही क्षेत्र है जहां पर पानी की समस्या आज भी बरकरार है। बता दूं आपको, यह समाज 90 सीटों पर चुनावी गणित को बदलने की ताकत रखता है। uma bharti का कभी लोधी समाज पर खासा दबदबा था, लेकिन अब सियासी माहौल में अब समीकरण बदल रहे हैं। वहीं इस मामले में bjp का कहना है कि समाज के कार्यक्रम में किसी को बुलाना उनके अधिकार क्षेत्र का मामला है। बहरहाल चुनाव जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे राजनीतिक दलों का फोकस अब उस वोट बैंक पर है जो बड़ी सीटों को प्रभावित करते हैं और यही कारण है कि bundelkhand की सीटों पर खासा दबदबा रखने वाले लोधी समाज अब congress की नज़र है। इस कारण ही पार्टी बड़े वोट बैंक में सेंधमारी की तैयारी में है ताकि 2018 के चुनावों में वो अपनी जीत का रास्ता साफ कर सके। अब मैं आपको दिखाता हूं ज्योतिरादित्य सिंधिया जहां यहां हुंकार भरने वाले हैं, इससे पहले उन्होंने कहां हुंकार भरी और किस तरह हुंकार भरी, देखिए खास रिपोर्ट में।
कमलनाथ जी का इतिहास केवल आप सब नहीं जानते, कमलनाथ जी का इतिहास मध्य प्रदेश की जनता केवल नहीं जानती, कमलनाथ जी का इतिहास भाजपा का केवल एक एक कार्यकर्ता नहीं जानता, लेकिन कमलनाथ जी का इतिहास विश्व का एक एक व्यक्ति भी जानता। इतिहास में कहा जाता है कि कभी कभी मौका आता है जब पद ग्रहण होता है तो उस पद से व्यक्ति सुशोभित हो जाता है, लेकिन आज मौका है कि जब इस मध्य प्रदेश congress पार्टी के अध्यक्ष के रूप में राजीव सिंह जी जा रहे हैं, कमलनाथ जी पद ग्रहण कर रहे हैं, तो वह इस पद को सुशोभित कर रहे हैं। और इस घड़ी में जहां कमलनाथ जी के नेतृत्व में congress पार्टी हम सबके साथ मिलकर इस आने वाले इम्तिहान के घड़ी में हम जमीन पर कूदेंगे, उसी स्वर में भी मध्य प्रदेश congress पार्टी के पूर्व अध्यक्ष अरुण यादव जी को भी मैं अपने तहे दिल से धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं। एक congress के कार्यकर्ता के रूप में 4 साल जब संकट के बादल मंडरा रहे थे, प्रदेश में और देश में bjp की सरकार का पंजा वाला झंडा लेकर अरुण यादव ने 4 साल इस congress का मान सम्मान बना के रखा है। और मैं उनको कहना चाहता हूं, पद हो या ना हो, आप ये विश्वास रखो कि congress का एक एक कार्यकर्ता केवल नहीं, congress का हर नेता भी आपके साथ रहे, खड़ा रहे। आज भाजपा ने मेरे और आपके प्रदेश का क्या हाल कर दिया है। शिवराज सिंह जी के 14 साल और मेरा और आपका प्रदेश पूरी तरह से बेहाल।
14 साल शिवराज सिंह जी का मेरा और आपका प्रदेश बेहाल, लेकिन भाजपा का एक एक नेता माला माल। आज मेरा किसान परेशान है, आत्महत्या करता है, तो भाजपा के मंत्री कहते हैं कि ये तो रोज की बात होती है। मेरी महिलाओं के ऊपर बलात्कार, हर दिन 12 बलात्कार होती है। जम्मू कश्मीर में मंत्री कहते हैं ये कोई बड़ी बात नहीं होती। अरे भैया, ये मेरा और आपका देश है, जहां अगर महिलाओं का मान सम्मान नहीं बचा तो भारत का अस्तित्व नहीं बचा। जहां मेरी महिलाएं प्रताड़ित, मेरे किसान प्रताड़ित, मेरा नौजवान बेरोजगार घूम रहा है। और इन्होंने तो कहा था कि वादा तो ये था कि प्रति साल 2 करोड़ का।
तो देखा आपने किस तरह से भरे मंच पे ज्योतिरादित्य सिंधिया bjp सरकार, शिवराज सरकार पर हमला बोल रहे हैं। ये पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी वो ऐसे ही हमलावर रहे हैं। और क्योंकि इस बार congress की उम्मीदें ज़्यादा बढ़ गई हैं, क्योंकि हाल ही में उपचुनावों में उन्हें जीत मिली और 15 सालों से सत्ता से दूर वनवास काट रही congress इस बार सत्ता में आने की पूरी फिराक में और उनकी कोशिश, उनकी उम्मीद लग भी रही है। और आपको बता दें, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने एक ये भी प्रण ले रखा है कि जब तक madhya Pradesh से शिवराज सरकार को नहीं हटा देंगे तब तक वो फूलों की माला का हार नहीं पहनेंगे। अब मैं आपको लेके चलता हूं उस दौर में जहां पर जब उपचुनाव हुए थे 2 सीटों पर, विधानसभा में 2 सीटों पर, मुंगावली और कोलारस, और वहीं से congress को विधानसभा चुनाव जीतने की आस लगी थी। वो कौन सा दौर था जब वहां 2 सीटों पर, विधानसभा सीटों पर लड़ाई हुई। ये लड़ाई दो स्थानीय नेताओं के बीच नहीं बल्कि सीएम शिवराज सिंह और ज्योतिरादित्य सिंधिया के बीच हुई और कहा जाने लगा कि जो इन चुनावों को जीतेगा वही madhya Pradesh में विधानसभा चुनावों में भी जीत हासिल करेगा। देखिए खास रिपोर्ट।
madhya Pradesh में हुए दो उपचुनावों में shivraj singh chauhan और ज्योतिरादित्य सिंधिया की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई थी। दोनों नेता गांव-गांव जाकर पसीना बहाते घूम रहे थे। शिवराज जहां जनता से 5 महीने के लिए जिताने की बात कर रहे थे, तो वहीं सिंधिया का कहना था कि 15 साल शिवराज कहां रहे। madhya Pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan का चुनावी रथ खिरिया पहुंचा, जहां वो रथ के ऊपर लिफ्ट से निकलकर मुंगावली विधानसभा के लोगों से इस बार bjp को उम्मीदवार बाई साहब यादव के लिए वोट मांग रहे थे। उनका दावा था कि 5 महीने के लिए ही जिता दो तो इलाके की तस्वीर बदल देंगे।
शिवराज कहते थे कि आप सबसे निवेदन है, चुनाव 5 महीने का है, मेरे कहने से बाई साहब को जिताएं, मैं 5 साल का काम 5 महीने में करके दूंगा। इतना ही नहीं, shivraj singh chauhan के सामने खड़े थे congress सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया। बर्रा, पिपरई, केशवपुर, खोखसी जैसे गांवों से उनका काफिला दौड़ता नजर आया और पीछे पीछे आवाज महाराज की जय। मुंगावली और कोलारस की सीटें congress विधायकों की मृत्यु से खाली हुई थी। सिंधिया की लोकसभा सीट में आने वाले कोलारस मुंगावली को वो सीधे शिवराज बनाम सिंधिया से जोड़ते थे। तो वहीं आपको बताएं कि सिंधिया की ललकार का शिवराज पर कुछ यूं जवाब देते थे कि वो ऐसा क्यों कहते हुए दिखते हैं कि मैं कुश्ती में थोड़े ही लड़ने आया हूं, जिसके जवाब में ज्योतिरादित्य कहते हैं तो वो यहाँ 5 महीने से कर क्या रहे हैं। आपको बता दें कि राज्य में नवंबर में विधानसभा चुनाव भी होने हैं, लेकिन उससे पहले हुए उपचुनाव में कहीं ना कहीं congress ने दोनों सीटें जीत ली हैं। जी हां, congress ने मुंगावली और कोलारस दोनों ही सीटों पर जीत दर्ज की है, क्योंकि बड़ी आशंकाएं बन रही थी कि आखिर इस लड़ाई में कौन सी पार्टी बाजी मारेगी और इसका अंदाज़ा आने वाले विधानसभा चुनावों में सीएम पद की उम्मीदवारी को लेकर ज़्यादा था, क्योंकि जो पार्टी इसमें जीतती तो उससे जनता का रुख पता चलता। जैसे कि अब उपचुनाव में congress जीती है तो इससे अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि विधानसभा में congress की मजबूती ज़्यादा है, क्योंकि अगर bjp जीतती तो वो भी यही अंदाज़ा लगाती। और इससे जो बैकफुट पर नज़र आ रही और जो सत्ता से दूर है congress पार्टी, उसकी स्थिति कहीं ना कहीं मजबूत हुई है और मजबूती के साथ साथ कहीं ना कहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया की दावेदारी भी अब ज़्यादा मजबूत होगी। तो वहीं अब आने वाले विधानसभा चुनाव जल्दी होने वाले हैं, नवंबर तक ये विधानसभा चुनाव होने हैं और उससे पहले जाहिर सी बात है ये देखना होगा कि अब सरकारें क्या क्या करेंगी, अब दोनों ही नेता कौन से मुद्दे उठाएंगे। एक तरफ शिवराज सरकार लोगों को लुभाने के लिए क्या वादे करेगी, तो दूसरी तरफ ज्योतिरादित्य सिंधिया congress नेता bjp को किन मुद्दों के चलते घेरते हैं। उनका मुद्दा यही है कि इतने सालों से bjp कहाँ थी, कि वो इतने सालों से लोगों की बातें क्यों नहीं सुन रही थी। तो वहीं bjp सरकार यानी कि शिवराज सरकार लगातार लोग लुभावन के लिए एक के बाद एक वादे करती नजर आ रही है, जिससे लोगों का वह दिल जीत सके। वहीं congress है जो उनके हर मंसूबों पर पानी फेर रही है और उनका जमकर विरोध कर रही है।
तो देखा आपने कि किस तरह से ये दौर चला और इन दोनों सीटों को जीतने के बाद पता चला कि आखिर दोनों ही सीटें congress ने जीत ली, जिससे congress की ताकत को बल मिला और congress की उम्मीद जगी कि इस बार जीत की उम्मीद है। और congress एक के बाद एक चाल चलती रही। congress ने उपचुनाव जीते, भरे मन से ज्योतिरादित्य सिंधिया की भीड़ में तालियां बजना, उनको सराहना मिलना और अब congress का ये बड़ा दाव जो कि लोधी समाज पर है। और क्या क्या रंग लाएगा ये मेहनत congress की, क्या रंग लाएगी? क्या ये एक बड़े तबके को, बड़े समाज को अपनी ओर आकर्षित करना, अपनी ओर लुभाना, क्या congress को जीत दिला पाएगा? देखना होगा कि आखिर ये दाव congress का कितना सटीक बैठेगा या फिर bjp कोई और चाल चल के congress को मात देने की जुगत लगाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर होगी आपसे मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।